नमस्कार दोस्तों कैसे करें डॉट कॉम में आप सुभी का स्वागत है और आज हम लोग बात करने वाले हैं कि आप किसी को अपने फेस्बूक पेज का एड्मिन जो है वो कैसे बना सकते हैं या कैसे बनाएं तो दोस्तों सबसे पहले तो बात कर लेते हैं कि आपको हमने आई बटन में एक वीडियो दी है या फिर इस वीडियो के लास्ट में आपको एक वीडियो मिलेगी जिसमें हमने आपको बताया होगा कि कैसे आप अपना फेस्बूक पेज बना सकते हैं या फिर आप ढून सकते ह हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर तो आज हम लोग आपको बताएंगे कि इसकी importance क्या होती है और कैसे हम लोग किसी को page admin बना सकते हैं सबसे पहली बात तो आप page admin बनाने के बाद अगर आपका account किसी भी कारण से facebook का delete हो जाता है तो ऐसे में आपके facebook page के गुम होने के chance 0% होगे क्योंकि जिस भी बंदे को आप जिस भी इंसान को किसी दूसरे को आप admin बनाने वाले हैं तो उनको आपका page उनके account में हमेशा के लिए आपको मिल जाएगा तो आज हम लोग आपको इसी बारे में करना आप उसको दबा करके हमें subscribe जहाओ कर लीजिए और साथ के साथ जहाओ आपको विजिट करना है अपने internet browser में तो आप internet browser में facebook.com पर विजिट हो जाई है जैसा हम बिल्कुल आपको सामने दिखा रहे हैं यहाँ पर आपको left side में option मिलेगा pages का तो आप जैसे उस पर click कर लीजिए वहाँ पर जैसे आप click करेंगे आपको आपके pages जो हो दिखा दी जाएंगे हो सकता है आपको यहाँ पर किसी option में दिखाए जाए तो आपको यहाँ पर विजिट करना होगा your pages में तो आप your pages में जाने के बाद आप जिस भी page का किसी admin को बनाना चाते हैं उसको जब आप ok कर लीजिए उसका चुनाव करने के बाद आपको जो हो यहाँ उपर की तरफ एक settings का option मिलेगा तो आप settings में जब वो click कर लीजिए settings में जैसे हम लोग click करते हैं हमारे सामने कुछ और options आजाते हैं वो की left side में होते हैं वहाँ पर हमें option मिलेगा एक page roles का तो हम लोग जब वो click कर लेते हैं page roles पे वहाँ पर जो हमें किसी भी और user को हमारे page का admin या फिर moderator या कुछ भी जब बना सकते हैं जैसे यहाँ पर option है admin का तो admin के बनने के बाद सारी की सारी power जो है उसको मिल जाती है editor बनने का मतलब है कि वो आपकी posts को edit कर सकता है आपके facebook page पे कुछ share कर सकता है moderator जो होता है वो होता है आपके comments को संभाल सकता है और जो भी extra चीज़ें लोगों की तरफ से आ रही है उनको जो वो manage कर सकता है advertiser होते हैं वो advertiser होते हैं आप जानते हैं analyst जो होते हैं वो analyze कर सकते हैं आपकी data को कौन से likes आ रहे हैं कब आ रहे हैं कितने आ रहे हैं और live होते हैं contributor तो यह होते हैं live contribute करते रहते हैं आप कुछ भी live video publish कर रहे हैं कुछ भी तो ऐसे में जो हो आपको contribute करते रहते हैं तो अभ से बड़ी condition रहती है कि आप जिसको भी page admin बनाना चाहते हैं वो या तो आपका friend हो facebook profile में या फिर आपके इस page को उसने कभी like जो हो किया हुआ हो यह सबसे बड़ी condition जो हो यहाँ पर रहती है लेकिन अगर ऐसा ना हो तो भी जो हो आप यहाँ को try कर सकते हैं आप उसके exact name को मुस्किल आपको रहेगी लेकिन आप ढूंड करके जो हो वहाँ पर admin add कर सकते हैं admin add करने का सबसे बड़ा लाग यही होता है कि आप किसी और facebook profile से भी अपने page को use कर सकते हैं उसमें कुछ change चाहें तो कर सकते हैं और सबसे बड़ी मात इसका benefit यह रहता है कि आपका जो page है अ आपको कोसिस कीजिए 2-3 admin जो बनाके ही रखिए अगर आपका family member या फिर कोई आपका personal linking है किसी के साथ तो तो यहाँ पर जब हम लोग बता देते हैं account में type कैसे करना आप email address की बजाए नाम ढूंडने की कोसिस जब ज्यादा कीजिएगा तो हम लोग जब हो यहाँ पर ढू हमारा दोस्त हो उसकी profile picture से उसको पैचान लेंगे और उसको हम लोग यहाँ पर add कर देंगे तो हम लोग यहाँ पर add करने की कोसिस कर रहे हैं और यहाँ पर जो हमारे user names और user जो हमें दिखाई जारहे हैं तो admin पर हमने click किया और यहाँ पर click कर देपने हैं जैसे हम एड़ पे click करते हैं हमसे पुछा जाएगा हमारे password के बारे में हमारा password retype कर देना है और हमारा process है वो आधा हो जाएगा उसके बाद हमारे process यहाँ पर बिल्कुल हमें नीचे admin के तोर पर दिखा दिया जाएगा अगर हम किसी को remove करना चाहें तो यहाँ पर edit पर click करके इसको remove भी बहुत आसानी से कर सकते हैं remove के बटन पर click करके तो उमीद है दोस्तों आप सीख पायोंगे कि कैसे जहाँ आप फेस्बुक page के उपर जहाँ किसी का admin जहाँ आपॉइंट कर सकते हैं admin जहाँ किसी को बना सकते हैं पर जिदा सा option है page पेज जाईए अपने पे right hand side में उपर आपको settings का option मिलेगा आप settings में चले जाईए वहाँ पर नीचे की तरफ आपको option मिलेगा एक left side में page role का तो आप page role पे click कर दीजे और वहाँ पर जिसको भी आप admin बनाना चाहते हैं उसका नाम एंटर करके जो भी आप उसको position देना चाहते हैं moderator की, editor की या फिर admin की वो चुनाव करके आप जब एड पे click कर दीजे आप से password पुछा जाई तो password जब आप enter कर दीजेगा तो उमीद दोस्तों आपको चानकरी अच्छी लगी होगी आप जालबायों में फेस्बुक पेज पे किसी को admin जो वो कैसे बना सकते हैं फेस्बुक पेज से जोड़ी वी और जानकाई आप आने के लिए लाल कलर के subscribe बटन को जुरूर दबाईजे जो कि वीडियो के नीचे हैं और साथ के साथ जो है वो like बटन भी दबादीजे और घंटा आइकन तो दबाई दीजे वरना आपको घंटा नोडिफिकेशन मिलने वाले हैं तो अभी जब आपने like, share, subscribe जबो कर दीजे comment में डाल दीजे आपको क्या नई जानकरी चाहिए बने रहे हमारे साथ सीखते रहे हैं कैसे करें